हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma YouTube चैनल पे। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोगों का टाइम टेबल ITI का जारी कर दिया गया है कि आप लोगों का ITI परीक्षा दो हज़ार बीस का कब तक होगा, और आप लोग बहुत सारे न्यूज़ भी देखे होंगे ITI परीक्षा को लेकर। यदि आप लोग हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे और साथ में Bell 🔔 आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक किए होंगे तो आप लोगों को नोटिस भी मिली होगी। और फ्रेंड्स मैं आप सभी लोगों को नेक्स्ट वीडियो में न्यू टाइम टेबल भी बताने वाला हूं कि आप लोगों का परीक्षा कब से कब तक लिया जाएगा डेट वाइज। तो फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो कंप्लीट देखना है और अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो फ्रेंड्स आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको नीचे रेड कलर का बटन दिख जाएगा सब्सक्राइब वाला, आप लोग उसे दबा लीजिएगा और साथ में घंटी वाले आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा और आप तक सभी जानकारी सबसे पहले पहुंचती रहेगी।
जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं, इस बार सेमेस्टर और बैक एग्जाम का जो परीक्षा होगा वो ऑफलाइन माध्यम से लिया जाएगा और जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन माध्यम से लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोगों का जानकारी निकल के आ रही है कि आप सभी लोगों का ऑनलाइन परीक्षा का विरोध भी किया जा रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों का पहले सेमेस्टर वालों का ऑफलाइन माध्यम से ओएमआर सीट पर ही एग्ज़ाम लिया जाता था, लेकिन इस बार फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वालों का जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन माध्यम से लिया जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पर विरोध भी किया जा रहा है कि आप लोगों का ITI का ऑनलाइन परीक्षा न लिया जाए, आप लोगों का पहले की तरह ऑफलाइन माध्यम से ओएमआर सीट पर ही आप लोगों का एग्ज़ाम लिया जाए। तो फ्रेंड्स आप लोगों का जानकारी कुछ निकल के आ रहा है तो आप लोग इसमें देख पा रहे हैं, आप लोगों का दिया गया है। तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं Kamalesh Vishwakarma हमारा YouTube चैनल है। आप लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को इस वीडियो में एक न्यूज़पेपर कटिंग के माध्यम से ही आप लोगों को बताने वाला हूं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं ये न्यूज़पेपर जो है ये मुंबई महाराष्ट्र का न्यूज़पेपर है, जो कि इसमें आप लोगों का दिया गया है योजना ITI में प्रवेश लेने वाले छात्रों में आई भारी गिरावट। जैसा कि फ्रेंड्स यूपी में आप लोगों का फर्स्ट और सेकंड मेरिट लिस्ट भी जारी कर दिया गया है, आप लोगों का एडमिशन भी हो रहा है, लेकिन फ्रेंड्स अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट में अभी तक एडमिशन भी ITI में नहीं लिया गया है। वही फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे बात किया जा रहा है कि ITI में इस बार बहुत बहुत से कम स्टूडेंट ITI में एडमिशन करवा रहे हैं और आप लोगों का क्या कारण है मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं आप लोगों का दिया गया है मंत्रालय बना रहा है ऑनलाइन परीक्षा की योजना। जी हाँ फ्रेंड्स, मंत्रालय बना रहा है ऑनलाइन परीक्षा की योजना। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का इस बार जो परीक्षा होने वाला है सेमेस्टर और बैक एग्जाम का वो ऑफलाइन माध्यम से लिया जाएगा, लेकिन जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन माध्यम से होने वाला है। तो फ्रेंड्स इसी के रिगार्डिंग आप लोगों का यहाँ पे जानकारी निकल के आ रही है, आप लोगों का दिया गया है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं ये मुंबई का न्यूज़पेपर है और इसमें आप लोगों का दिया गया है ITI को छात्रों की परीक्षा दो साल पहले आयोजित किया जाता था, जिसके बाद सेमेस्टर पद्धति शुरू की गई। बाद में ओएमआर सीट पर लिखा जाना शुरू हुआ। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का इसमें दिया गया है कि आप लोगों का जो ITI का परीक्षा होता था वो पहले सेमेस्टर के हिसाब से आप लोगों का ऑफलाइन माध्यम से ओएमआर सीट पर ही आप लोगों का एग्जाम लिया जाता था। लेकिन फ्रेंड्स आप लोगों का इस बार जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का एग्जाम है वो ऑनलाइन माध्यम से लिया जाने का यहाँ पे बात हो रही है। इसके बाद फ्रेंड्स आप लोग का यहाँ पे दिया गया है, अब केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय परीक्षा ऑनलाइन लेने की योजना बना रहा है और इस तरह केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय पिछले चार पाँच वर्षों से ITI के छात्रों के लिए नई परीक्षाओं का प्रयोग कर रहा है। इसमें छात्रों के प्रशिक्षण पर सीधा प्रभाव पड़ा है और उनके रोजगार में गिरावट आने लगी है। वही परीक्षा के नए प्रयोगों से छात्रों को निराशा हुई है। अब उनकी मानसिकता हो गई है कि उन्हें ITI में शिक्षा नहीं लेना चाहिए। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का जो चार पाँच वर्षों से ITI के छात्रों के लिए नई परीक्षाओं का प्रयोग भी किया जा रहा है, इसमें छात्रों को प्रशिक्षण पर सीधा प्रभाव पड़ा है और उनके रोजगार में गिरावट आने लगी है। जैसा कि फ्रेंड्स इस इस समय ITI छात्रों को इस इस टाइम रोजगार भी नहीं मिल रहा है, तो इसको लेकर ITI स्टूडेंट जो ITI में एडमिशन करवाने वाले स्टूडेंट हैं वो लोग नहीं करवा रहे हैं एडमिशन यहाँ पर, क्योंकि उनको ITI को लेकर रोजगार तो नहीं मिल रहा है, लेकिन ITI में ऑनलाइन माध्यम से एग्ज़ाम कराने का जो फैसला है इसको लेकर ITI स्टूडेंट बहुत ही घबराए हुए हैं। तो इसके लिए ITI स्टूडेंट एडमिशन नहीं ले रहे हैं ITI में, ये बात है। इसके बाद आप लोगों का यहाँ पे दिया गया है, यही वजह है कि ITI में प्रवेश लेने वाले छात्रों में भारी गिरावट आई है। ITI में भर्ती होने वाले छात्र दसवीं पास या फेल हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का जो ITI में एडमिशन होता है वो तो दसवीं पास या दसवीं से फेल होते हैं छात्र, वही ITI में एडमिशन लेते हैं। और अन्यथा आप लोगों का जो भी कोर्स करके ITI में एडमिशन लेते हैं वो बात अलग है। लेकिन यहाँ पे कहा गया है कि आप लोगों का ITI में जो एडमिशन लेते हैं वो छात्र दसवीं पास या तो फेल होते हैं। वही जिला परिषद के स्कूलों में पढ़ रहे छात्रों की तरह वे उतने स्मार्ट भी नहीं होते हैं। ऐसे छात्रों को राज्य में बड़ी संख्या में ITI में दाखिला दिया जाता है। ऐसे छात्र के नए प्रयोगों को समझाना करने के मूड में नहीं है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का जो स्टूडेंट है यहाँ पर ऑनलाइन परीक्षा नहीं कराने का बात कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग जान लेते हैं कि आप लोग ITI छात्र क्या मुद्दा उठाए हैं ऑनलाइन परीक्षा को लेकर। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों को यहाँ पे दिया गया है, अच्छी होती थी पहले की लिखित परीक्षाएँ। जी हाँ फ्रेंड्स, अच्छी होती थी पहले की लिखित परीक्षाएँ।
इन छात्रों को कंप्यूटर का ज्ञान नहीं है या नहीं है, यह मामला नहीं है, जबकि ग्रामीण और दूर दराज आदिवासी क्षेत्रों में हमेशा से नेटवर्क एक समस्या रहा है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग का ITI स्टूडेंट यहाँ पे बात कर रहे हैं कि आप लोगों का ITI स्टूडेंट को कंप्यूटर का ज्ञान है या नहीं है, यह बात अलग है, जबकि ग्रामीण और दूर दराज में आदिवासी क्षेत्रों में हमेशा नेटवर्क की प्रॉब्लम रही है, तो उन लोग ऐसे में ऑनलाइन परीक्षा कैसे देंगे, यहाँ पे आप लोगों का बात हो रहा है। ऐसे समय में ये छात्र ऑनलाइन परीक्षा कैसे संभालेंगे। सरकारी और निजी ITI में सभी जगह सही कंप्यूटर लैब उपलब्ध नहीं है। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का ITI कॉलेज में जो शायद सरकारी हो या फिर प्राइवेट हो, आप लोग वहाँ पे कंप्यूटर का व्यवस्था भी नहीं हो पाया है, तो वो लोग कहाँ से ऑनलाइन परीक्षा देंगे। और आप लोगों का यहाँ पे दिया गया है महाराष्ट्र में अंग्रेजी के बारे में छात्रों को ज़्यादा जानकारी भी नहीं है, इसलिए पिछली लिखित परीक्षा के तरीके से अच्छे थे। बीटेक, पॉलीटेक्निक, एमबीए, मेडिकल की परीक्षाएं ऑनलाइन आयोजित नहीं की जाती है। यहाँ पे ITI छात्र मुद्दा रखे हैं कि अगर पॉलीटेक्निक, एमबीए, मेडिकल की परीक्षाएं आप लोगों का जो ऑनलाइन माध्यम से नहीं कराया जाता है तो ITI की परीक्षा ऑनलाइन माध्यम से क्यों हो रही है। अगर ITI की परीक्षा ऑनलाइन माध्यम से लिया जा रहा है तो ये बीटेक, पॉलीटेक्निक, एमबीए, मेडिकल वालों का भी परीक्षा ऑनलाइन माध्यम से कराने का फैसला यहाँ पे ITI स्टूडेंट ले रहे हैं। अगर इन लोगों का ऑनलाइन परीक्षा नहीं होगा तो ITI वालों का भी ऑनलाइन परीक्षा नहीं होगा, यहाँ पे मांग कर रहे हैं ITI स्टूडेंट। इसके बाद आप लोगों का इसमें दिया गया है ITI के छात्रों के लिए ऑनलाइन परीक्षा भारी पड़ने वाली है। परीक्षा के परिणाम कभी भी समय पर नहीं आते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का मान लो सेमेस्टर वालों का जब एग्जाम होता है तो उनका जो रिजल्ट है वो किसी भी टाइम पे हमेशा नहीं आया है। कभी आपका डेट निकलता है इस डेट को आएगा तो आपका इस डेट को आएगा, लेकिन रिजल्ट आप लोगों का किसी और डेट ही आता है। आप लोग यहाँ पे बात हो रहा है। इसके बाद पहले परीक्षा अनुसूची की घोषणा की जाती है और फिर परीक्षा अनुसूची को कई बार बदल दिया जाता है। आप लोगों का ITI स्टूडेंट यहाँ पे बात कर रहे हैं कि आप लोगों का जो टाइम टेबल ITI का निकलता है परीक्षा के रिगार्डिंग, उनका टाइम टेबल भी चेंज कर दिया जाता है कि ये इनका जो एग्ज़ाम होगा इस डेट को होगा, इस मंथ में होगा, लेकिन आप लोगों का वो भी चेंज कर दिया जाता है। तो ऐसे में ITI स्टूडेंट कैसे ऑनलाइन परीक्षा देंगे, आप लोगों का यहाँ पे बात हो रहा है। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों का जो टाइम टेबल है मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा कि आप लोगों का एग्जाम किस प्रकार लिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप लोगों का जो एग्जाम होगा या आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों का एग्जाम ऑनलाइन माध्यम से हो या फिर ऑफलाइन माध्यम से, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं हमें। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग इसे एक लाइक कर लें, साथ पे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए ऐसी जानकारी मैं सबसे पहले आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ। तब तक के लिए मिलते हैं नए वीडियो नए नोटिस के साथ।